Methods of measuring validity. Validity को मेजर करने के लिए पांच मेथड्स हैं: content validity, construct validity, criterion validity, predictive validity and concurrent validity. यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं कंटेंट वैलिडिटी को। जैसा कि अगर एक बच्चा है, उसका टेस्ट लिया जाता है, उसका टीचर जो है उसको बारह चैप्टर पढ़ाता है और बारह चैप्टर जो है उसका वो टेस्ट बना देता है कुछ इस तरह से, और उस टेस्ट के अंदर बारह क्वेश्चंस हैं और हर एक चैप्टर से जो है एक एक सवाल उसने लिया है। तो टेस्ट के अंदर जो भी उस बच्चे को आया है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, उन बारह चैप्टर्स को ही। तो इसको कहते हैं कंटेंट वैलिडिटी। अगर वो टेस्ट उन बारह चैप्टर्स को ही रिप्रेजेंट कर रहा है तो इसका मतलब है कि कंटेंट वैलिडिटी हाई है। लेकिन ये कि अगर टीचर इस तरह से करता है कि जब बच्चे का एग्ज़ाम था उससे कुछ वीक पहले, यानी कि कोई दो या तीन वीक पहले टीचर ने जो कुछ पढ़ाया था बच्चे को, तो वो उन तीन वीक्स के जो भी लेक्चर्स थे बच्चे को उसके अपने टेस्ट के अंदर वही दे देता है उनको। जैसे कि बारह चैप्टर थे ना, तो लास्ट वीक उसने जो है दो चैप्टर पढ़ाए थे, तो टीचर जो है टेस्ट के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ वही दो, दो जो चैप्टर्स होंगे उन्हीं से ही बारह सवाल दे देता है। तो यहाँ पर टेस्ट के अंदर बाकी जो दस चैप्टर थे उनको तो रिप्रेजेंट नहीं किया गया, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ दो चैप्टर्स ही यहाँ पर रिप्रेजेंट किए गए थे। तो इसको हम लोग कंटेंट वैलिडिटी नहीं कह सकते, क्योंकि कंटेंट वैलिडिटी के अंदर बच्चे का जो भी टेस्ट वगैरह लिया जाता है उस टेस्ट के अंदर जो भी उसको कंटेंट पढ़ाया जाता है, जो भी पूरा सिलेबस, जो भी पूरा कोर्स उसको पढ़ाया गया था, वो टेस्ट उस पूरे कोर्स को, उस पूरे पूरे जो है सिलेबस को ही रिप्रेजेंट करता है। जैसा कि पाकिस्तान के अंदर नाइन्थ क्लास का, टेंथ क्लास का जो बोर्ड का एग्ज़ाम होता है वो पूरी बुक से बनता है, इससे हम लोग कहेंगे कंटेंट वैलिडिटी। लेकिन ये कि अगर एग्जामिनर सिर्फ एक या दो चैप्टर बच्चों के दे दे कि आपके बारह चैप्टर में से क्वेश्चन आने, लेकिन बच्चों का जो पेपर बनाए उसमें से सिर्फ दो चैप्टर ही सिर्फ इंक्लूड कर दे और दो में से सभी कुछ उठा कर दे दे, तो उसको हम लोग कंटेंट वैलिडिटी नहीं कहेंगे। इसी तरह अगर एक टीचर जो है बच्चे का आईक्यू का टेस्ट लेता है तो आईक्यू के टेस्ट के अंदर वो इंटेलिजेंस के रिलेटेड सारे सवालात पूछेगा, लेकिन ये कि अगर इंटेलिजेंस से हटकर वो कोई सवालात पूछेगा तो इसका मतलब है कि ये कंटेंट वैलिडिटी नहीं है, क्योंकि आईक्यू का टेस्ट क्या करता है, वो सिर्फ इंटेलिजेंस को ही मेजर करता है, तो उस टेस्ट के अंदर सिर्फ इंटेलिजेंस के रिलेटेड ही क्वेश्चंस होने चाहिए। कंटेंट वैलिडिटी की टू टाइप्स हैं, फेस वैलिडिटी और करिकुलर वैलिडिटी। फेस वैलिडिटी किसे कहते हैं? फेस वैलिडिटी ये बताती है कि मैं किसी ख़ास किस्म के क्राइटेरिया को मेजर करती हूँ। मिसाल के तौर पर कुछ लोग हैं वो हैप्पीनेस टेस्ट लेते हैं। हैप्पीनेस टेस्ट का क्या मकसद है कि ये हैप्पीनेस को मेजर करता है किसी भी बंदे की। अब वो उन लोगों ने हैप्पीनेस का टेस्ट दिया तो टेस्ट देने के बाद हम लोगों ने उनसे पूछा कि क्या वाकई इस टेस्ट ने आपकी हैप्पीनेस को मेजर किया है, और वो लोग कहेंगे कि हाँ, उन्होंने कि इस टेस्ट ने वाकई उसकी हैप्पीनेस को मेजर किया है। तो हैप्पीनेस टेस्ट किस चीज़ को मेजर कर रहा है? जस्ट हैप्पीनेस को। तो फेस वैलिडिटी जो है एक ख़ास क्राइटेरिया को मेजर करती है।
कंटेंट वैलिडिटी की सेकंड टाइप है करिकुलर वैलिडिटी। करिकुलर वैलिडिटी किसे कहते हैं? जैसे कि बच्चे का जो करिकुलम जब बनाया जाता है तो उस करिकुलम के अंदर उनको कुछ ऑब्जेक्टिव्स वगैरह बनाए, बताए जाते हैं। तो बच्चे का जो टेस्ट लिया गया है, जैसा कि यहाँ पर एक टेस्ट है बच्चे का और दूसरी तरफ उसका ऑब्जेक्टिव है, हमने देखना है कि क्या टेस्ट के अंदर जो कुछ पूछा गया है और ऑब्जेक्टिव में जो कुछ बताया गया कि क्या ये दोनों एक दूसरे के साथ मैच करते हैं या नहीं, यानी कि जो टेस्ट है वो बच्चे के करिकुलम को भी जज करता है या नहीं, उसके करिकुलम को भी मेजर करता है या नहीं, इसलिए इसको करिकुलर वैलिडिटी का नाम दिया जाता है। जैसे कि नाइन्थ क्लास है, उसके जो एग्ज़ाम्स होते हैं तो उसके करिकुलम में बताया जाता है कि इस करिकुलम से बच्चे ये कुछ सीखेंगे, वो कुछ सीखेंगे। तो जब उनके एग्ज़ाम वगैरह होते हैं बोर्ड के, तो वो जो टेस्ट होते हैं वो वाकई उनकी जो भी एबिलिटीज़ होती हैं, जो भी उसकी स्किल्स होती हैं, जो उसका करिकुलम बताता है, तो वो टेस्ट बच्चे की उसी चीज़ को ही जज कर रहा होता है। इसके बाद जो सेकंड मेथड है वो है कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी। कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी किसे कहते हैं? मिसाल के तौर पर एक डॉक्टर है, उसने देखा कि मार्केट के अंदर एक नया ड्रग आया है। अब उस डॉक्टर ने अपना जो पेशेंट था उसको ड्रग दिया और, और ड्रग किस चीज़ का दिया? पेन किलर का, क्योंकि जो उसका पेशेंट था उसके सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता था। तो डॉक्टर अब रोज़ाना उसको फ़ोन करके पूछेगा कि तुम मुझे जो है ज़ीरो से लेकर दस तक रेटिंग है, इसमें से बताओ कि आज तुम्हें कितना फ़र्क पड़ा है ये वाली पेन किलर लेकर। और अब ये बंदा बताएगा कि मुझे इसे कभी आठ कहेगा नंबर में, कभी नौ और कभी दस नंबर उसको बताएगा कि इस हद तक जो है मुझे फ़र्क पड़ा है। अब जब ड्रग बनाया गया था तो ड्रग जो है ये क्लेम करता था कि ये दूसरे बंदे की जो पेन है उसको कम कर देता है, उसको ख़त्म कर देता है। तो दूसरी तरफ डॉक्टर ने इस चीज़ को चेक करने के लिए कि क्या वाकई ये ड्रग जो बता रहा है कि ये इस पेन को ख़त्म कर देता है, उसको कम कर देता है, कि क्या वाकई ये इस चीज़ को मेज़र करता है। इसी वजह से डॉक्टर ने अपने उस पेशेंट को ड्रग दिया था ये मेज़र करने के लिए कि क्या वाकई उसका उसकी जो पेन है वो कम हुई है या नहीं। और इस तरह उसके पेशेंट ने उसको डेली बेस पर रेटिंग दी आठ, नौ और दस। आठ, नौ और दस एक बहुत अच्छी रेटिंग है। इसका मतलब है कि वाकई वो जो ड्रग था वो वाकई जो ड्रग था वो बहुत अच्छे तरीके से उसने पेन को कम किया है, यानी कि उसकी रेटिंग बहुत अच्छी है। कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी की टू टाइप्स हैं, कन्वर्जेंट वैलिडिटी और दूसरी है डिस्क्रिमिनेट वैलिडिटी। कन्वर्जेंट वैलिडिटी के अंदर हम लोग दो चीज़ों के दरमियान रिलेशनशिप को देखते हैं, उनके दरमियान कोरिलेशन को देखते हैं, यानी कि उनके दरमियान ताल्लुक़ को देखते हैं। लेकिन जो डिस्क्रिमिनेट वैलिडिटी है ये बताती है कि दो चीज़ों के दरमियान किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है। जैसा कि कन्वर्जेंट वैलिडिटी की एग्जांपल हम लोग देख सकते हैं कि एक बंदा जिसने मैथ का टेस्ट दिया है और फिर उसने स्टैट का टेस्ट भी दिया है, इसका मतलब है कि जिसने मैथ का टेस्ट दिया है उसको मैथ बहुत अच्छे तरीके से आता है, तो इसका मतलब है कि उसके स्टैट के टेस्ट में भी मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे, क्योंकि मैथ और स्टैट जो है ये दोनों सब्जेक्ट्स एक दूसरे के साथ मिलते जुलते हैं, यानी कि इनका एक दूसरे के साथ कोरिलेशन है। दूसरी तरफ एक बंदा है, उसने मैथ का टेस्ट दिया है और दूसरे ने बायो का टेस्ट दिया, तो मैथ और बायो दोनों एक मुख्तलिफ टॉपिक है टॉपिक है। तो इसका मतलब मैथ और बायो का आपस में कोई ताल्लुक नहीं। इसको कहेंगे डिस्क्रिमिनेट वैलिडिटी। यानी कि डिस्क्रिमिनेट वैलिडिटी ये बताती है कि मैथ और बायो दोनों सेपरेट सब्जेक्ट्स हैं, हम लोग इनको कभी भी कंपेयर नहीं कर सकते। अगर हम लोग कंपेयर कर सकते हैं तो वो सिर्फ़ और सिर्फ सिमिलर सब्जेक्ट को कंपेयर कर सकते हैं। तो कन्वर्जेंट वैलिडिटी के अंदर हम लोग सिमिलर सब्जेक्ट को कंपेयर करते हैं, जबकि डिस्क्रिमिनेट वैलिडिटी ये बताती है कि जो दो सब्जेक्ट्स हैं उसको आप लोग कंपेयर नहीं कर सकते, यानी कि उनका एक दूसरे के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, यानी कि मैथ और बायो दोनों ही सेपरेट सब्जेक्ट्स हैं। जैसा कि एक मैथ का टीचर है, वो बच्चे का मैथ का एक बार टेस्ट लिया है, उसने उसके बाद दूसरी बार टेस्ट लिया, एक में भी देख लिया बच्चे के ये मार्क्स हैं, दूसरे में भी देखता है कि उसके ये वाले मार्क्स हैं। तो टीचर को पता चलता है कि पहले टेस्ट में उसके कितने मार्क्स थे, नाइन्टी है, और फिर जो सेकंड टेस्ट लिया उसमें बच्चे के हंड्रेड मार्क्स आ गए। तो इससे जो टीचर है बच्चे के पहले टेस्ट को और उसके दूसरे टेस्ट को कंपेयर करता है और उसके दरमियान ताल्लुक को देखता है कि क्या वाकई इसकी किसी ख़ास किस्म की कोई इम्प्रूवमेंट हुई है या नहीं। ये थी कन्वर्जन वैलिडिटी। लेकिन डिस्क्रिमिनेट वैलिडिटी क्या है कि मैथ का टीचर कभी भी जो उसके मैथ के यानी कि जो भी स्टूडेंट थे उसके टेस्ट को कभी भी वो बायो के टेस्ट के साथ कंपेयर नहीं करेगा, क्योंकि बायो एक सेपरेट सब्जेक्ट है और मैथ एक सेपरेट सब्जेक्ट है। इसके बाद जो तीसरा मेथड है वो है क्राइटेरियन वैलिडिटी। क्राइटेरियन वैलिडिटी के अंदर हम लोग एक ख़ास किस्म का क्राइटेरिया वगैरह जैसे कि सेट कर लेते हैं और वहाँ पर हम लोग दूसरों की जो परफॉर्मेंस है उनका जो टेस्ट लेते हैं उसको कंपेयर कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिख दूँ one two three four five. अगर किसी बंदे के वन और टू मार्क्स आएँ इसका मतलब है कि ये पुअर है। अगर उसके थ्री और फोर आएँ इसका मतलब है कि ये गुड है। और अगर उसके फाइव आएँ तो इसका मतलब है एक्सीलेंट। जैसे कि लोग जो है जॉब वगैरह के ऊपर काम करते हैं तो जॉब के अंदर जितने भी मौजूद जैसे कि सीईओ है वो ये देखना चाहता है कि उसके जितने भी वर्कर्स हैं कि क्या वो वाकई अच्छे से काम कर कर रहे हैं, तो वो उनकी परफॉर्मेंस को मेजर करना चाहता है। इसके लिए वो उन सब का टेस्ट लेगा और अगर किसी बंदे के टेस्ट के अंदर फाइव मार्क्स आए हैं इसका मतलब है कि वो एक्सीलेंट है। और इस तरह जिसके फाइव मार्क्स आएंगे इसका मतलब है वो एक्सीलेंट है, तो सीईओ उस वर्कर को जो है जॉब के ऊपर रख लेगा। लेकिन जब देखेगा किसी के वन या फिर टू आए इसका मतलब है उनकी परफॉर्मेंस काफ़ी पुअर है, तो उनको जो है वो जॉब से निकाल देगा। तो जो क्राइटेरियन वैलिडिटी है इसके अंदर हम लोग ऑलरेडी एक क्राइटेरिया जो है बना लेते हैं, उसको सेट कर लेते हैं, फिर इसके बाद लोगों का टेस्ट लेते हैं और उस टेस्ट के जो मार्क्स वगैरह होते हैं उसको हम लोग उस क्राइटेरिया के साथ कंपेयर करते हैं। इसके बाद जो फोर्थ टाइप है वो है प्रिडिक्टिव वैलिडिटी। प्रिडिक्टिव का क्या मतलब होता है? पेशीन गोई करना, जैसे कि किसी शख्स के मुस्तकबिल के बारे में की जाती है एस्ट्रोलॉजी की मदद से। अब एक बंदा है उसके टेस्ट के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, जैसे कि कोई टेंथ क्लास का बच्चा है उसके टेस्ट के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, जैसे कि उसने बोर्ड बोर्ड के पेपर में टॉप कर लिया है, तो लोग क्या कहेंगे कि इस बच्चे का मुस्तकबिल जो है वो बहुत अच्छा होगा, ये बच्चा बड़ा होकर जो है डॉक्टर बनेगा या फिर वो इंजीनियर बनेगा, ये बनेगा, फ़लाँ बनेगा। यानी कि बच्चे के जो टेस्ट है उसके जो स्कोर्स हैं उसको हम लोग मद्देनज़र रखते हुए उसका जो फ्यूचर है उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। इसे कहते हैं प्रिडिक्टिव वैलिडिटी।
इस तरह अगर किसी बच्चे का मैथ जो है बहुत अच्छा है और उसके मैथ के टेस्ट में बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं तो उसका हम लोग फ्यूचर किस तरह से प्रिडिक्ट करेंगे कि ये बच्चा जो है बड़ा होकर जब इंजीनियरिंग के प्रोफेशन में जाएगा तो ये वहाँ पर बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। इसके बाद जो सिक्स मेथड है वो है कंकरेंट वैलिडिटी। कंकरेंट का मतलब क्या होता है? साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब क्या होता है? यानी कि एक ही वक्त, बयक वक्त। जैसे कि एक टीचर है, उसने पहले कोई टेस्ट लिया और उसने देखा कि उसका जो टेस्ट है वो वैलिड है। जैसे कि उसने आईक्यू का टेस्ट लिया और उसे ये पता चला कि उसके अंदर जितने भी क्वेश्चन थे वो वाकई बच्चे की इंटेलिजेंस को मेजर करते हैं। इसके बाद उसके पास कुछ और नए स्टूडेंट्स आए और टीचर ने उनके लिए भी एक टेस्ट बनाया और उसके अंदर भी कुछ क्वेश्चंस वगैरह लिख दिए। अब टीचर ये जानना चाहता है कि मैंने जो पहला टेस्ट लिया था वो तो मेरा वैलिड था, लेकिन जो मैंने न्यू टेस्ट बनाया है वो पता नहीं अब मेरा वैलिड है या नहीं। इसके लिए टीचर क्या करेगा कि ये जो नया टेस्ट बनाया था इसको वो अपने पुराने वाले टेस्ट के साथ कंपेयर करेगा और देखेगा कि उसका जो नया टेस्ट है वो वैलिड है या नहीं। इसकी मिसाल हम लोग इस तरह से भी समझ सकते हैं हार्ट रेट के ज़रिए। अब एक बंदा है, उसकी दिल की धड़कन जो है उसको काउंट करना है तो हम लोग दो तरह से कर सकते हैं। एक है ईसीजी इस मशीन के ज़रिए और दूसरा है स्फेगमो मैनोमीटर। इसके लिए मैंने स्फेग ही लिख दिया। ईसीजी से जब देखा गया तो उस बंदे का हार्ट रेट जो है वो एटी निकला कि यानी कि एक मिनट के अंदर इस बंदे का दिल जो है वो अस्सी बार धड़कता है। स्फेगमोमैनोमीटर के ज़रिए जब हम लोगों ने चेक किया तो उस बंदे का आ जाता है एटी फाइव टाइम्स। तो हमने ईसीजी जो है इसको सबसे पहले डेवलप किया और हमने देखा कि ईसीजी जो है एक वैलिड है, यानी कि जो हार्ट रेट अगर किसी बंदे का अस्सी है तो ये अस्सी ही बताएगी, अगर किसी का हार्ट रेट सेवेंटी टू है तो ईसीजी सेवेंटी टू ही बताएगी। तो हमने देखा कि हमने इस स्फेगमोमीटर को ईजाद किया है कि क्या वाकई स्फेगमोमीटर वैलिड है या नहीं, यानी कि इसके रिज़ल्ट को हम लोग ईसीजी के साथ कंपेयर करेंगे। और ये देखा कि ईसीजी ने तो 80 बताया है लेकिन स्फेगमोमैनोमीटर में ने 85 बताया है। इसका मतलब है कि स्फेगमोमैनोमीटर जो है ये वैलिड नहीं है, क्योंकि स्फेगमोमैनोमीटर को कंपेयर किया गया किसी वैलिड इंस्ट्रूमेंट के साथ जो कि ईसीजी है, और ईसीजी बता रही है 80 उसका हार्ट रेट, स्फेगमोमैनोमीटर ने 85 बताया है और इन दोनों में डिफरेंस आ गया है। इसका मतलब है कि स्फेगमोमैनोमीटर वैलिड नहीं है। यानी कि कंकरेंट वैलिडिटी है उसके अंदर हम लोग कोई भी नया टेस्ट है या कोई भी नया इंस्ट्रूमेंट है उसकी वैलिडिटी को चेक करना चाहते हैं। उसकी वैलिडिटी को चेक करने के लिए हम लोग उसे किसी वैलिड इंस्ट्रूमेंट के साथ, किसी वैलिड टेस्ट के साथ कंपेयर करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है, नया इंस्ट्रूमेंट या फिर नया जो टेस्ट है वो वाकई वैलिड है या नहीं।